नमस्कार दोस्तों मा शार्दा कुम्पूटर की ओनलाइन क्लासेस में आपका स्वावत है हार्दी अभी नंदन है SLM All Info इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से हम कंपूटर सीख रहे हैं और कंपूटर के बारे में हम आउट्पूट डिवाइसेस की बात कर रहे हैं इससे पूरो की कक्षा में हम इन्पूट डिवाइस पढ़ चुके हैं और इससे पहले बैसिक कम्पूटर फंडामेंटल की विभिन ने जानका रहा हम लोग इस चैनल के मध्यम से सीख चुके हैं जिन्होंने अभी तक यह सारे वीडियोस नहीं देखे हैं पुरू में वो वीडियो देख लें और जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्क्राइब नहीं किया है वो चैनल को सब्क्राइब करें ताकि उनको आगे आने वाले वीडियोस की जानकारी भी समय समय पर मिलती रहे है दोस्तो हम आज बात करेंगे आउटपुट डिवाइस में 3D प्रिंटर और प्लोटर की देखें दोस्तों चित्र में आपको दिखाई दे रहे हैं कि यह 3D प्रिंटर के मत्यम से एक बिल्डिंग ब्लोग बनाया गया है अर्थात किसी बिल्डिंग का मोडल बनाया गया है इस प्रका से 3D प्रिंटिंग क्या होते हैं पूरे डिटेल में हम जानेंगे और प्लोटर के मध्यम से दूसरे चित्र में प्लोटर के मध्यम से एक विक्ति का चित्र आपको छपा हुआ दिखाई दे रहा है दोस्तों तो आज इन दोनों आउटपुट डिवाइस की हम बा के मध्यम से यह एक घर का डिजाइन बनाया गया है 3D प्रिंटर में जो कि एक घर का नमोनाया मोडल हम कह सकते हैं दोस्तों 3D प्रिंटिंग एक आधनिक तक्नीक है और दोस्तों हम सामानिता जो हमने इस पुर्व की वक्षाओं में प्रिंटर पड़े थे उन्हें में टू वह क्यावल दो अक्षों पर हम उसे देख सकते थे उसकी क्यावल लंबाई और चोड़ाई हमें प्राप्त हो पाते थी लंबाई और चोड़ाई में देख सकते थे उसे लेकिन दोस्तों जो आज के 3D प्रिंटर से जो प्रिंट किये हुए प्रोड़क्ट होते हैं उन्हें की साहता से हम किसी भी प्रकार का प्रिन्टर प्राप्त का सकते हैं ठीडी प्रिंटर की साहता से क्योंकि इसमें 3D THRI डाइमेंशन अर्था तीनों दिशाओं में तीनों विमाओं में लंबाई चोड़ाई और गहराई में जो आपका output होता है वह प्राप्त होता है और हुब हुब थीक वेशा का वेशा जैसे की सामाने प्रकार से वह वस्तू होती है ठीक वेशा ही वह दिखाई देता है तो आजकल इस तक्निक का उप्योग बहुत जल्दी है तक्निक लोखपरी हो गई है दोस्तों हम बात करें 3D printing की बात करें तो इसमें आपको जो output प्राप्त होता है वह देखने में बिल्कुल वेसा लगता है जैसा की वास्तों में वह होता है दोस्तों कि इससे हम बहुत लेटेस्ट टेकनलोजी कह सकते हैया बहुत नई टेकनलोजी कह सकते है और यह जो paling बहुत तक्निक है बहुत च्जी से famous हो चाती है और इसके जो printer है यह छोटे printer भी आ गए बड़े प्रारफमा में इसके बड़े प्रिंटर हमें प्राप्त होते हैं लेकिन आज चोटे बिल्कुल चोटे चोटे प्रिंटर जो की सामानी व्यक्ति इससे खरीच सकता है और इससे प्रोड़क्ट 3D प्रिंटिंग तकनीक का इस्तेमाल करके इससे प्रोड़क्ट डिजाइन कर सकता है और प्रोड़क्ट को देख रहे हैं यह 3D printing किस प्रकार से कार्य की कार्यरत है इसका चित्र आप सामने देखें और आपका ध्याइन चित्र में होना चाहिए दोस्तों सबसे पहले computer-added design बनाई जाती है सब्सक्राइब करना है जो 3D printer या product बनाना है उसके लिए design आपको बनानी होगी जैसे कि आपको कोई shoes बनाना है कोई खिलोना बनाना है या किसी गाड़ी के parts बनाना है जो भी आप चाहें जो बना सकते हैं इसमें material आपके पास होना चाहिए वह design बनाकर उसे upload किया जाता है upload करने के बाद printer से metal select कि जाती है जिससे आप printing करना चाहते हैं दोस्तों आप तो इस चित्र में देख पा रहे हों है कि विभिन प्रकार के जो products है विभिन प्रकार के material है उनसे यह product बनाए जाते हैं अब material में आपक गसलेख यृब घभाया जिस हो चोंड अज सब्सक्कुनारक जैना हुआ कि सानगा करना है से आप श्रचेस को इस समय जाता है इस्तार एंज में आटराही है टौ streets आप ली आपधे है प्रोड़क्ट प्राप्त हो जाता है देखिए वह प्रोड़क्ट किस किस प्रकार का हो सकता है देखिए दोस्तों कि आपको जो चित्र दिखाई दे रहा है यह फिलामेंट का चितर है वह om एडिवाजने रहा है यहाब प्लास्टिक फिलामेंट में लगाया जाता है और फिर उसे बना जो खिलो ने आपको ऊपर छिटर में दिखाये दे रहा है को फिलामेंट से तैसाय किए जाते हैं प्रोडेक्ट का निर्मान करता है बिल्डिंग प्लेटफॉर्म पर और आपका जो प्रोडेक्ट है वह तैयार हो जाता है दोस्तों किस प्रकास से और इस पश्ट तरीके से आप देखें देखें दोस्तों यह सामाने 3D प्रिंटर अपना आपको चित्र में दिखाए दे रहा है निर्मान कर रहा है 3D प्रिंटर आप देखें यह 3D प्रिंटर इस बिल्ड टेंक के माधियम से जो परत दर्द परत निर्मान कर सकता है आधुनिक प्रिंटरों के माधियम से प्रकार लेजर सिस्टम भी इसमें अवेलेबल है हमारे पास तो इससे भी यह प्रोडेक्ट् कि दोस्तों आज की बात करें आपने चित्र में समझा कि 3D प्रिंटिंग के माध्यम से विभिन प्रकार के जो ऑब्जेक्ट हैं वह बनाए जा सकते हैं दोस्तों आज कल इस कंप्पूटर एडिक डिजाइन के माध्यम से कंपूटर में तयार किये गए डिजाइन को धरातल पर लाना अर्था 3D प्रिंटर के माध्यम से हुब हुब सिस्टम में बनाए गए जैसा दिखने के लिए यह 3D प्रिंटर आज बहुत लोप्री हो रहे हैं और यह 3D प्रिंटिंग टेक्नोलोजी के माध्यम से विभिन शेत्रों में विभिन और योगीक शेत्र में काफी विकास हुआ है 3D प्रिंटिंग टेक्नीक के माध्यम से rea आप देखे हैं कि आज क reflecting गे विभिन प्रकार के समस्क्राइब प्रोडस इसे बनाए जा रहा है ना चल्राहए विभिन प्रकार के प्रोडक्स के हम बात करें तो इस परगार के अंगों को बनाकर उसमें आने वाले समय में आपके जो शरीर के अंगों का निर्माण उसको रिप्लेश कर सकते हैं इस आधुनिक तक्नीक के वध्यम से तो यह जो आधुनिक तक्नीक है 3D printing वास्तव में यह हमारे लिए वरदान साभित हो सकती है और मनुश्य जगत को यह एक बहुत आगे की और ले जाने वाली तक्निक सामने आई है इस प्रकार 3D प्रिंटिंग तक्निक दोस्तों कई बार जैसे नया बिल्दिंग का निर्मान करना है नया भवन का निर्मान करना है तो उस भवन का नक्षा आप वह कैसा लगेगा बनने के बाद वह आप पहले ही देख सकते हैं कम्टर में डिजाइन करने के बाद माल लिजाए कि आपको कोई CT का रोडवेप तयार करना है रोडवेप तयार होने के बाद उसे 3D प्रिंटिंग तक्निक की माध्यम से आप आउटपुट प्राप्त करके आपका जो CT का रोडवेप CT कैसी लगेगी शहर कैसा लगेगा इसके इंपलिमेंट होने के बाद वह आप पूरू में की देख सकते हैं . पेहले ही इन्दाज लगा सकते हैं . चलिए अब हम बात करते हैं . प्लाटर की . दोस्तो प्लाटर जो आपके सामने चित्र आपको platter का दिखाई दे रहा है दोस्तों यह चित्र platter का है और यह इस प्लैटर में टोनर की बजाय विभिन डोट्ष शंकला को कागेश पर निरंतर लाइनों के माध्यम से यह पेन पेंसिल मारकर या अन्य किसी डिवाइस को अपयोग करके लाइने लगता रखीचता रहता है उस तक्नीक से यह काम करता है दोस्तों हम कह सकते हैं कि प्लैटर एसा आउटपुट डिवाइस है जो की चार्ट ग्राफ चित्र या फिर मेप दोस्तों आप देख सकते हैं कि यह किस प्रकार से विभिन प्रकार की चिजें इससे प्रिंट की जा सकती है चापी जा सकती है यह सामाने प्रिंटर से बड़े आकार का होता है दोस्तों आप दे मेप का चित्र है इस मेप को प्रेंटिंग करने के लिए प्लैटर का उपयोग किया जाता है दोस्तों तो प्लैटर पर हम विविन प्रकार के चार्ट ग्राफ चित्र या मेप आधी हाड रूप में हाड कोपी पर प्राप्त कर सकते हैं और बड़े आकार के जैसे कि आप लोगोंने कई जगह पूरी दिवाल पर कुछ नक्षे देखे होंगे दोस्तों फैंटर के मध्यम च्पर हुए नक्षे होते हैं दोस्तों प्लैटर की बात कर रहे हैं तो प्लैटर के विभिन है दो ब्रकार दो भागों हम प्लैटर को बाट सकते हैं कि लाटर ड्रं repair ड्रं पें Зांसा यह दो ब्रकार के उक्तिक उतने में जिसें जडेसे होती दोस्तों संझें घघक ब्रण-पइन दोस्तों आपको चित्र में ऑधकूस्तopaHAHA ड्रम प्लैटर तो दोस्तो इस पष्टें नाम से ही सिभ्ष्टि के सब्सक्राइब lust 25 Lynn ओर इसके साथी पें के द्वारा इस पर कटेंग की जाती है राइने के पेंविपारी जाती है और चैपर नुध को आउट पूर देता है प्रेंट आउठ लूट देता है कि आप इस चित्र में ड्रम पेन प्लैटर की कारिविदी को समझ सकते हैं दोस्तों कि जो नीचे ड्रम लगा हुआ है उसके उपर पेपर और पेपर में एक मकान का नक्षा बनाया जा रहा है दोस्तों मकान का नक्षा बनाने के लिए उस पेपर को जिस पर आपको नक्षा छापना है उस नक्षे को उसके पेपर को इस पर ड्रम के उपर लगाया गया है और उपर से एक पेन है जो की नुकिला पेन है उसको कटिंग करते हुए यह नुकिला पेन यह मोमेंट ड्रम जैसे ड्रम घ में इस प्रणाली में को मैं भाटर का ही प्रकार हम देखें आ अग में देख सकते हैं इस Bluetooth के समार आकृट आक्रती दिखाई रही है है इस पर यह आपको रॉल दिखाई दे रहा Arabia पर इसके प्रवेश पर से इसपर cutting हो जाती है we are cutting के लिए कि चलता है इस पर और output आपको देता है मन चाहिए आपने आक्रती जो आपने आपके computer में set की है अपने design की है उस design के आक्रती को कटिंग कर देता है और हमें output प्राप दे दोस्तों फ्लेट प्लोटर से कि देखिए दोस्तों इस चित्र में आप फ्लेट बेट प्लोटर की कारेप्रणाली समझ सकते हैं दोस्तों यह उपर जाएगा और यहां पर आपको जो आपने सिस्टम में डिजाइन किया गया है वहां से आपको निर्देश मिलेंगे और यह प्लोटर जो है इसके समंधित ड प्लाटर की बात करें तो प्लाटर विभिन प्रकार के चार्ट बना सकता है और यह प्लाटर जो होते हैं विभिन प्रकार के विभिन इंजीनियरों और इनके दोरा भवन निर्मान में पहले से नक्षे डिजाइन किये जाते हैं और या फिर किसी शहर के इसी शहर के या गा किया जाता है दोस्तों दोस्तों आप हम बात करेंगे कि इसके फाइद है क्या है दोस्तों तो सामाइने प्रिंटर की तुलना में इसका बहुत विशेश उप्योग है सामाइने प्रिंटर में हम छोटे छोटे प्रेंट आउट प्राप्त करते हैं लेकिन प्लाटर की साहिता स से यदि हमें बहुत बड़ी शीट पर प्रिंट प्राप्त करना है तो हम प्लैटर की साहिता से कर सकते हैं बड़ी बड़ी शीट पर डेटाप्रिंट इसकी साहिता से किया जा सक्ता है साथ ही केवल हमें शीट पर ही नहीं प्लाइवुड एलुमिनियम, कार्ड़ बोर्ड, प्लास्तिक, विबिन ठोस सामगरी पर भी यह छपाई कर सकता है किसी भी एक जिसे प內टर्न को या बार-बार बना सकता है उसको खराब किये, बिना शिट को खराब किये, बिना चित्र को खराब किये यह बार-बार एक जैसा पैटर्न मनाने के लिए इतार है ऑसके प्लाटर इसके अलावा और कि बात करें तो प्रकतलों के कुछ नुक्सान भी वशता है इसका नॉक्से करें यह को अधुने चोटा आकार होता जा रहा है लेकिन प्लाटर का आकार बढ़ा ही होता है और साथ ये बहुत अधिक मांगे होते हैं ये इनकी कुछ कमिया हैं दोस्तो आप ये चित्र देख सकते हैं दोस्तो ये एक रेडियम पर रेडियम पर कटिंग की गई है दोस्तो तो विभीन इस प्रक प्राइने आप इस पर बना सकते हैं जो भी आप सिश्टर में डिजाइन बनाते हैं उसके आख अकरती में यह प्लाटर जो है उसको ctting करके और आपको इसे निकालकर जहां चाहे वहाँ चाप सकते हैं इसे निकालने के बाद इस डिजाइन को आप कहीं ही चिपका सकते हैं जो की बहुत आकरशक दिखने में बहुत आकरशक और सुन्दर लगती है तो आजकी ओंलाइन क्लास में हमने 3D प dif völlig को समझा है यदि आपको जानकरी अच्छी लगी तो लाइक करें, कमेंट करके हमें बताएं और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले जैहिन दोस्तो